बिस्मिल्लाइ रुमान रहीम, अस्सलाम अलेकुम व्यूवर्स, वल्कम तो माई चैनल, फलक लाइनिंग ट्यूब, आज हम इस वीडियो में सूपर कंड़क्टर्स के बारे में बात करेंगे, ये बात करेंगे कि सूपर कंड़क्टिविटी क्या है, ग्राफ की मदद से भी स करेंगे, एप्लिकेशन की बात करेंगे, जो इसकी एप्लिकेशन हैं, वो ही उसके एडवांटेज़स हैं, और एट लास्ट उसके डिसएडवांटेज़स की बात करेंगे, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, सूपर कंड़क्टिविटी का तसवर, फर्स ताइम डच फिजिक्स्ट हाई केमरलीन ओनेस ने दिया था 1911 में, इस फिजिक्स्ट को नॉबल प्राइस मिला था फिजिक्स में, 1913 में लो टेंपरेचर रिसरच पर, जिस तसवर पे सूपर कंड़क्टिविटी काम करता है, सूपर कंड़क्टिविटी फिनोमना है, जिसमें कुछ मेटल्स, अलोएज, केरामिक्स, इलेक्टिस्टी को कंड़क्ट करते हैं, without resistance, मतलब, इलेक्टिस्टी कंड़क्ट होती है, बिना किसी रुकावट के, जब उन माटिरियल्स को कूल किया जाता है, below certain temperature, और उस temperature को कहा जाता है, critical temperature, TC, या उस temperature को transition temperature भी कहा जाता है, अगर हम temperature और रिजिस्टन्स के बीच में graph को plot करें, तो उसमें normal metals या normal conductors कुछ इस तरीके से behave करते हैं, कि जैसे temperature increase होता है, resistance भी increase होता है, temperature decrease होता है, तो resistance भी decrease हो जाता है, कम हो जाता है, पर अगर हम बात करें super conductors की, और उनमें graph plot करें, तो पहले तो वो normal state में होते हैं, जैसे temperature को decrease करें, तो वैसे resistance भी decrease हो जाएगा, पर जब वो अपने critical temperature तक पहुँचते हैं, तो उस वक्त resistance जो है, बिल्कुल एकदम से 0 की तरफ चला जाता है, और वो जो state होती है, वो super conducting state होती है, उस critical temperature पर या उसके blow temperature पर super conducting state होती है, example से इस graph को सीखते हैं, mercury की example ले लेते हैं, जो के एक अच्छा conductor है, पर वो अपने critical temperature 4.2 Kelvin पर super conductor बन जाता है, normal temperature, room temperature पर वो normally behave करता है, और जैसे हम उस normal temperature को reduce करते जाते हैं, उसके critical temperature तक 4.2 Kelvin तक, तो वहाँ पर उसका जो resistance है, वो 0 का प्रोच करता है, और वो जो state है, वो super conducting state है, उस critical temperature पर और उस critical temperature के below जो temperature है, उस पे भी ये super conducting state में ही होता है, super conductors के two type होते हैं, उसमें सबसे पहले type 1 super conductors आते हैं, जो soft होते हैं, उनको हम low temperature superconductor भी कहते हैं, क्योंकि उनका जो critical temperature होता है, वो low होता है, 0 Kelvin से 10 Kelvin तो, और वो purely metals होते हैं, जैसे कि mercury, zinc वगेरा और उनका जो critical magnetic field होता है वो भी low होता है 0.000049 tesla से मतलब कि 4.910 is to power 6 tesla से लेकर 1 tesla तक होता है अगर हम graph को plot करें पर temperature और magnetic field के पीछ में जब material अपने critical temperature तक पहुँचता है तो उस वक्त उसका critical magnetic field भी होता है जिसके अंदर वो superconducting state में होता है और जब वो अपने superconducting state में होता है तो उस material से magnetic field lines पास नहीं होती, repelled हो जाती है और जैसे ही critical magnetic field से बाहर आ जाता है वो superconducting material तो वो अपनी normal state में आ जाता है अगर हम बात करें type 2 superconductors की तो वो hard होते हैं और उनको high temperature superconductors भी कहा जाता है क्योंकि उनका critical temperature high होता है 10 Kelvin से भी high होता है और वो commonly alloys, keramik materials होते हैं जैसे कि vanadium, niobium, carbide, etc और उनका high critical magnetic field होता है जिसकी value 1 Tesla से greater होती है अगर हम graph को plot करें temperature और magnetic field के बीच में तो जब वो material superconducting state में होता है तो उसका critical temperature होता है और उसका critical magnetic field होता है और उस superconducting state में कोई भी magnetic field lines उस material में से पास नहीं हो सकती, repel हो जाती है और जैसे ही वो superconducting state से बाहर आता है मतलब कि उस critical magnetic field से value बढ़ जाती है तो वो directly normal state में नहीं जाता वो mixed state में जाता है जो के intermediate state होती है normal और superconducting state की और उसकी भी एक range होती है उसका भी एक critical magnetic field होता है जिसको कहते है critical magnetic field 2 और उस state में material से बहुत ही कम magnetic field lines पास हो सकती है या उसमें attach हो सकती है क्योंकि जब वो अपनी mixed state intermediate state में पहुंचता है तो वो अपनी superconductivity की सलाहित को थोड़ा सा lose करता जाता है और जब वो material अपनी critical magnetic field की range से भी बाहर आ जाता है तो उसके बाद वो अपनी normal state में आ जाता है और सारी के सारी magnetic field lines उसमें से पास हो सकती है उसको हम normal state केते हैं अब हम superconductors पर awarded Nobel prizes की बात करते हैं जिसमें सबसे पहले 1913 में scientist HK Ones को Nobel Prize मिला था और उसकी contribution ये थी कि उसने low temperature पर material की properties बताई थी उसके बाद 1972 में थ्री scientist जे बर्डीन, L. Cooper, J. R. Schreifer इन तीनों को collectively Nobel Prize मिला था उन्होंने microscopic B.S.C. theory दी थी conventional superconductors की 1973 में टू साइंटिस्स, J. Ward and B. Josephson इन दोनों को collectively Nobel Prize दिया गया था उन्होंने superconductor में tuning effect को explain किया था 1986 में टू साइंटिस्स, J. G. Batnors and K. M. Miller को collectively Nobel Prize दिया गया था उन्होंने discovery की थी copper oxide की जो के एक high temperature superconductor है मतलब की type 2 superconductor 1991 में साइंटिस्ट P. D. Gens ने Nobel Prize हासल किया था जब उसने superconductivity के complex system पर study की थी 2003 में टू साइंटिस्ट V. L. Gensberg, A. A. Apricosov ने collectively Nobel Prize हासल किया था जब उन्होंने superconductors की theory में एहम contribution की थी अब हम superconductors के advantage जिसकी बात करते हैं जिसमें सबसे पहले transforming the electricity grid मतलब कि electricity को transfer करना जिसमें superconductor जो technology है उससे wires में या cables में loss नहीं होता और जिससे बढ़ जाती है या improve हो जाती है पाइदारी काम करने की सलायत power grid की advantage no.2 improving wideband telecommunication wideband telecommunication technology अच्छे तरीके से तभी operate हो सकती है जब उसको 10 raise to power 9 hertz की frequency मिले मतलब की giga hertz की frequency और ये frequency किसी semiconductor से नहीं मिल सकती तो इसलिए hyper superconductor based receiver को operate किया जाता है और जिससे collectively reliability efficiency होती है काम करने की सलायत होती है cell phones की बढ़ जाती advantage no.3 magleave fastest train in the world मतलब की superconductors के usage से हमारी speed बढ़ गई है magleave train है वो levitate होती है magnetic field से मतलब ये कह सकते हैं कि वो rise होती है आम जमान में वो उड़ती है क्यूंकि उसमें कोई भी physical contact नहीं होता between train और rail के amazing बात है न और इसकी जो speed होती है वो 500 km पर आउर होती है ये उससे भी जादा मतलब की 500 km एक आवर में cover कर सकती है advantage no.4 adding medical diagnosis मतलब की superconductors की usage से हम किसी भी बिमारी का पता लगा सकते हैं जैसे की MRI scanners जो powerful superconducting magnets है उनमें ऐसे large और uniform magnetic field produce होती है patient की body में और वो magnetic fields reflect होती है organ से और हमें बिमारी का पता चल जाता है Paul Lauterberg and Sir Peter Mansfield scientists इन दोनों को noble price मिला था physiology और medicine में इस contribution के पाथ disadvantages of superconductors जो superconducting materials होते हैं वो superconduct low temperature पे करते हैं मतलब कि उनको critical temperature से below रखा जाए पर ये करना बहुत ही expensive है इसलिए हमारी जो everyday electronics हैं उनमें superconductors use नहीं करते हैं कि ये बहुत ही मुश्किल हो जाता है low temperature पर उन materials को रखना तो इसलिए scientists उस बात पर काम कर रहे हैं कि हम ऐसा superconductor design कर सकें जो room temperature पर भी काम करें तो ये थी आज की हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो इसे like और share जरूर कीजिए और subscribe कीजिए मेरे channel फलक learning tube को और अगर आप चाहें तो instagram पे और facebook पेज़ पे भी follow कर सकते हैं जिनकी link आपको description में मिल जाएगी इस वीडियो को पुरा देखने के लिए thank you very much